नमस्कार दोस्तों कांता किचन में आप सभी का स्वागत है आज मैं आपको यह मेंगो इस्टीम संदेश बनाना बता रही है मेंगो संदेश बनाने के लिए मैंने डेर लीटर दूद का पनीर बनाया एक आम का पल बनाया जिसे मैंने आम का पल निकालके गेश पे इसको गरम करके इसमें 2 चंब चीनि डालके इसको थोड़ा गरम किया तयार करके यह इस तरह से बन गया और मैंने यह चीनी चार प्रवर्वल्स्पून चीनी लिए जो संदेश में डलेगी यह केसर लीम कुछ मातरा के लिए अब थूड़ा इलाईची पावडर चाहिए अब मैंने इसमें चीनी डाल दी अब इसके अंदर यह पनीर डाल रही हूं इसको मैं मिक्सी में पीशुंगी देखे मैंने मिक्सी मे के अब यह पनीर इस तरह से सौफ्ट हो गया था अम ने केक टीन को गी से ग्रिस कर रही हूं आधा पनीर मैंने पहले इसके अंदर बाल लगाओंगी फिर मैं इसके उपर वापस पनीर लगाओंगी यह देखे इसमें आम का पल इस तरह से लगा दिया है अब इसके उपर वापस वही पनीर जो रादा रखा था ना वह लगाऊंगी इसमें देखिए अब मैं इसमें उपर ये पनीर का वापस एक लेर लगा रहे हैं यह देखिए यह मैंने दूसरी वह महेंगो के उपर फिर ये पनीर की लगा दिया अब मैं इसको स्टिम करूंगी आप देखिए मैं इसमें केसर इलाइच यह सब इससे डाल दूंगे अब मैं इसको 15-20 मिनट स्टिम करूंगी इस तरह से और तेज गेस पे करना अपने को फुल फ्लेम पे अब आपन इसको चेक करने से इअपना हो गया तो इसको इस तरह से थोड़ा ये मन शजैब 'MA बड़तने से जूल लिए देग 58B अब मैं इसको निकालके यह इस्टिम से बनने के बाद जो मैंने फ्रीज में इसको आधी घंटा रखा अब मैं इसके प्रीज काटके बताऊं गया अब देखें यह इसे त्याब लगया ठीक हमें इनके पीस निकालों यह देखें इस तरह से हमने मेंगो जो लगाया इस तरह से हमें इसके इस तरह से इनको कट करते हैं देखें हमारा यह मेंगो संदेश तयार हो गया है इसको मैंने आधी घंटा फ्रीज में रखा यह इतना चिल्ड होगा ना उतना खाने में तेस्ट अच्छा आएगा इसका